नमस्कार दोस्तों, gk Sansar में आप सभी का स्वागत है। आज हम सब बाल विकास के अंतर्गत विकास की अवधारणा तथा अधिगम के साथ उसका संबंध देखेंगे। और जो टॉपिक है वो BTET, CTET, UPTET, MPTET और अदर जितने भी टेट परीक्षाएं आयोजित होने वाली हैं उन सब के लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप gk Sansar पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें और पास में जो video है उस पर भी क्लिक कर लें, क्योंकि जैसे ही कोई video अपलोड होगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी और आप देख पाओगे। और अगर आपको video पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपका अगर कोई सुझाव हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो आइए देखते हैं, और जो हमारा पार्ट video का होगा वो पार्ट वन होगा। तो आइए शुरू करते हैं। पहले जानते हैं विकास की अवधारणा। तो विकास की अवधारणा है विकास की प्रक्रिया अविरल, क्रमिक तथा सतत प्रक्रिया है। सतत मतलब होता है जो निरंतर चलता रहे, जो बालक में शारीरिक, क्रियात्मक, संज्ञात्मक, भाषात्मक, संवेगात्मक तथा सामाजिक विकास करती है। जो विकास की अवधारणा है उसमें सतत मतलब हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है, जिसमें शारीरिक, क्रियात्मक और संज्ञात्मक, भाषात्मक ये सब विकास होती है। बाल विकास का तात्पर्य जो है वो बालक के विकास की प्रक्रिया से है। यह उसके जन्म से पूर्व गर्भ में ही प्रारंभ हो जाती है। जब वो माँ के गर्भ में होता है तभी वो प्रारंभ हो जाता है। विकास की इस प्रक्रिया में वह गर्भावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था तथा प्रौढ़ावस्था इत्यादि अवस्थाओं से गुजरते हुए परिपक्वता की स्थिति प्राप्त करता है। और विकास के जो अभिलक्षण हैं वो क्या हैं, आइए देखते हैं। विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। विकास जो है वो आपकी जन्म से लेके आपकी मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। विकासात्मक परिवर्तन सामान्य से विशिष्ट की ओर, सरल से जटिल की ओर, एकीकृत से क्रियात्मक स्तरों का अनुसरण करते हैं। विकास की प्रक्रिया सतत के साथ साथ विच्छिन्न अर्थात दोनों प्रकार की होती है। कुछ परिवर्तन तेजी से होते हैं और सुस्पष्ट रूप से दिखाई भी देते हैं। कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं जो हमें साफ तौर पे दिखाई देते हैं, जैसे कि बच्चे का पहला दांत निकलना, जबकि कुछ परिवर्तन दिन प्रतिदिन की क्रियाओं में आसानी से देख पाना संभव नहीं होता क्योंकि वे अधिक प्रखर नहीं होते, जैसे व्याकरण को समझना। बच्चे में जो व्याकरण के समझने की जो क्षमता होती है वो हम डेली उसे देख नहीं सकते, स्पष्ट हमें मालूम नहीं चलता, लेकिन जो दांत निकलता है वो हमें साफ मालूम चलता है। तो जो प्रक्रिया है वो हमें सुस्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन ये हमें नहीं देती। फिर आता है विकास बहुत ही लचीला होता है। इसका अर्थ है कि एक व्यक्ति अपनी पिछली विकास दर की तुलना में किसी निश्चित क्षेत्र में आकस्मिक रूप से अच्छा सुधार प्रदर्शित कर सकता है। एक अच्छे परिवेश के द्वारा शारीरिक शक्ति, स्मृति और बुद्धि के स्तर में अनापेक्षित सुधार ला सकता है। विकासात्मक परिवर्तन मात्रात्मक एवं गुणात्मक दोनों प्रकार के हो सकते हैं। जैसे आयु के साथ कद, कद का बढ़ना मात्रात्मक विकास परिवर्तन है। अगर एज के साथ साथ अगर किसी की हाइट बढ़ती है तो ये जो है वो मात्रात्मक विकास परिवर्तन है। वहीं नैतिक मूल्यों का जो निर्माण होता है वो गुणात्मक गुणात्मक विकास के अंदर आता है। विकास सामाजिक व सांस्कृतिक घटकों से प्रभावित हो सकता है। इनमें प्राकृतिक घटना, पारिवारिक दुर्घटना एवं रीति रिवाज इन घटकों के उदाहरण हैं जिनका विकास पर गहरा असर पड़ता है। विकासात्मक परिवर्तन की दर या गति में व्यक्तिगत अंतर हो सकते हैं। यह अंतर अनुवांशिक घटकों अथवा परिवेशीय प्रभाव के कारण हो सकते हैं। कुछ बच्चे अपनी आयु की अपेक्षा कुछ अधिक क्रियाशील हो सकते हैं। कुछ बच्चों में देखा जाता है कि उम्र के अकॉर्डिंग वो कुछ ज़्यादा ही क्रियाशील होते हैं। वहीं कुछ बच्चों की विकास की जो गति होती है वो बहुत धीमी होती है, मंद बुद्धि का होता है या फिर जो क्रियाशील होता है वो बहुत स्लो होता है, धीरे होता है। और आइए देखते हैं वृद्धि और विकास में क्या अंतर है। तो वृद्धि विकास की प्रक्रिया का एक चरण है, एक इसका क्षेत्र सीमित होता है, इसका जो क्षेत्र होता है वो सीमित होता है, लिमिटेशन इसमें होती है। लेकिन विकास शब्द अपने आप में एक विस्तृत अर्थ रखता है। वृद्धि इसका एक मात्र भाग है, विकास का ही भाग है वृद्धि। वृद्धि की प्रक्रिया आजीवन नहीं चलती, यह एक निश्चित उम्र पर शारीरिक वृद्धि रुक जाती है। जो वृद्धि है वो हमेशा निरंतर नहीं चलती, वो एक निश्चित उम्र की पड़ाव पे रुक जाती है। लेकिन विकास एक सतत प्रक्रिया है, यह चलती रहती है और जो विकास है आपके जीवन से में जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती है। वृद्धि शब्द का प्रयोग परिणात्मक परिवर्तन हो, जैसे बच्चों के बड़े होने या उनका आकार बढ़ने, लंबाई के लिए होता है। लेकिन विकास शब्द का प्रयोग जो है वो परिणात्मक परिवर्तनों के साथ साथ व्यवहारिक परिवर्तनों जैसे कार्य कुशलता, कार्य क्षमता और व्यवहार में सुधार इत्यादि के लिए भी होता है। आइए फिर जानते हैं मानव विकास की अवस्थाएं। तो विकास एक सतत अर्थात लगातार चलने चलते रहने वाली प्रक्रिया है। शारीरिक विकास एक सीमा अर्थात परिपक्वता प्राप्त करने के पश्चात रुक जाता है, परंतु मानसिक विकास चिंतन, भाषा ज्ञान, संवेग, चरित्र विकास, सामाजिक व्यवहार इत्यादि के विभिन्न स्तरों के अनुसार परिवर्तित होता रहता है।
विभिन्न आयु स्तरों के आधार पर मानव विकास की निम्न अवस्थाएं निर्धारित की गई है। जो शैशवावस्था है वो जन्म से छः वर्ष की आयु तक होती है और जो बाल्यावस्था है वो छः वर्ष की आयु से बारह वर्ष की आयु तक होती है और किशोरावस्था जो है वो बारह वर्ष की आयु से अठारह वर्ष की आयु तक होती है। वहीं जो एडल्ट होता है, वयस्क अवस्था जो होता है, वो अठारह वर्ष की आयु से मृत्यु तक कहलाता है। अधिगम। अधिगम का अर्थ होता है सीखना। अधिगम एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती रहती है। इसके द्वारा हम ज्ञान अर्जित करते हैं, व्यवहार में परिवर्तन लाते हैं। जन्म के तुरंत बाद व्यक्ति सीखना प्रारंभ कर देता है। अधिगम के द्वारा ही व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है। वह इसके माध्यम से जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करता है। जैसा कि हमने पूर्व में कहा कि अधिगम एक सीखने की प्रक्रिया है, परंतु रटकर किसी विषय वस्तु को याद करना अधिगम नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अधिगम व्यवहार में बदलाव लाता है और रटी हुई विषय वस्तु व्यवहार में बदलाव लाने में इतनी सक्षम नहीं होती। गेट्स ने कहा, अनुभव द्वारा व्यवहार में रूपांतर लाना ही अधिगम है। एंड क्रो एंड क्रो के द्वारा जो कहा गया वो कहा गया आदतों द्वारा आदतों द्वारा ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है। बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाएं एवं उनका अधिगम से क्या संबंध है, आइए देखते हैं। शैशवावस्था व अधिगम जो है, जन्म से छः वर्षों तक की अवस्था शैशवावस्था कहलाती है। इसमें जन्म से तीन वर्षों तक बच्चों का शारीरिक एवं मानसिक विकास तीव्र गति से होता है। जन्म से तीन वर्षों तक बच्चों में जो विकास होता है शारीरिक एवं मानसिक, वो बहुत तेजी से होता है। इस काल में जिज्ञासा के तीव्र प्रवृत्ति बच्चों में पाई जाती है और जो इस उम्र के बच्चे जो होते हैं उनमें जिज्ञासा बहुत ज़्यादा ही पाई जाती है, उनके सीखने की ललक बहुत ज़्यादा होती है। इसी काल में बच्चों का समाजीकरण में प्रारंभ हो जाता है। मनोवैज्ञानिक दृष्टि से यह अवस्था भाषा सीखने की सर्वोत्तम अवस्था है तथा शिक्षा की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण भी। बाल्यावस्था एवं अधिगम छः वर्ष से बारह वर्ष तक की अवस्था बाल अवस्था कहलाती है। इसके प्रथम चरण छः से नौ वर्ष के बालकों की लंबाई एवं भार दोनों बढ़ते हैं। बच्चों में पढ़ाई के प्रति रुचि, चिंतन एवं शक्तियों का विकास होता है। बाल अवस्था में बच्चों की सीखने की गति मंद और सीखने का क्षेत्र विस्तृत हो जाता है।
उसके बाद आता है किशोरावस्था। 12 से 18 वर्ष की अवस्था किशोरावस्था कहलाती है। इस अवस्था में व्यक्ति बाल अवस्था से परिपक्वता की ओर अग्रसर होता है, यानी कि बाल अवस्था से परिपक्वता की ओर बढ़ता है। इस अवस्था में किशोरों की लंबाई में वृद्धि होती है, साथ ही मांसपेशियों में भी वृद्धि होती है। 12 से 14 वर्ष की आयु में लड़कियों की जो लंबाई होती है और मांसपेशियों लड़कों की अपेक्षा तेजी से वृद्धि करते हैं। 14 से 18 वर्ष की आयु के बीच लड़कियों की अपेक्षा लड़कों की लंबाई और मांसपेशियां तेजी से बढ़ते हैं। इस अवस्था में किशोर किशोरियों की बुद्धि का पूर्ण विकास हो जाता है। उनके ध्यान केंद्रित करने की क्षमता, स्मरण शक्ति बढ़ जाती है। इस अवस्था में नशा, अपराध की ओर उन्मुख होने की अधिक संभावना रहती है। इसलिए इस अवस्था को जीवन में तूफान का काल भी कहा जाता है। किशोरावस्था को जीवन के तूफान का काल भी कहा जाता है। इस अवस्था में बालकों को शिक्षक, मित्रों व अभिभावकों से उचित मार्गदर्शन एवं सलाह की आवश्यकता रहती है। और विकास के विभिन्न आयाम एवं उनका अधिगम से संबंध क्या है, आइए जानते हैं। बाल विकास एवं बाल मनोविज्ञान का अध्ययन निम्न महत्वपूर्ण बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। इसमें आता है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, भाषा विकास, सामाजिक विकास, सामूहिक विकास और मनोज्ञात्मक विकास। तो आइए सबके बारे में हम बारी बारी से जानते हैं। शारीरिक विकास एवं अधिगम क्या है? शारीरिक विकास के अंतर्गत बालकों के शरीर का बाह्य एवं आंतरिक विकास सम्मिलित है। इसमें बाहरी और आंतरिक दोनों विकास सम्मिलित है। बाह्य विकास को हम ऊंचाई, शारीरिक अनुपात में वृद्धि इत्यादि के रूप में स्पष्ट देख सकते हैं। वहीं शारीरिक शरीर के आंतरिक विकास को हम देख नहीं सकते, किंतु बालक के व्यवहार में होते हुए परिवर्तन के आधार पर इसे महसूस कर सकते हैं। शारीरिक वृद्धि एवं विकास पर बालकों के अनुवांशिक गुणों का प्रभाव देखा जा सकता है। बालकों का परिवेश जो होता है एवं उनकी देखभाल का भी उसके शारीरिक वृद्धि पर प्रभाव पड़ता है। पौष्टिक आहार, शारीरिक व्यायाम तथा अन्य मनोवैज्ञानिक एवं सामाजिक जरूरतों पर सभी बच्चों का स्वास्थ्य, शारीरिक विकास निर्भर करता है। मानसिक विकास संज्ञानात्मक या मानसिक विकास से तात्पर्य बालकों की उन सभी मानसिक योग्यताओं एवं क्षमताओं में वृद्धि और विकास से है, जिनके परिणाम स्वरूप बालक अपने लगातार बदलते वातावरण में ठीक प्रकार से समायोजन करता है। वह विभिन्न प्रकार की समस्याओं को सुलझाने में अपनी मानसिक शक्तियों का पर्याप्त उपयोग कर पाता है। कल्पना करना, स्मरण करना, विचार करना, निरीक्षण करना, समस्याओं समाधान करना तथा निर्णय लेने की योग्यता इत्यादि संज्ञानात्मक विकास के फलस्वरूप विकसित होते हैं।
सांवेगिक विकास एवं अधिगम। संवेग जिसे भाव भी कहा जाता है, इसका अर्थ होता है ऐसी अवस्था जो व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करती है। भय, क्रोध, घृणा, आश्चर्य इत्यादि संवेग के ही उदाहरण है। बालक में आयु बढ़ने के साथ ही इन संवेगों का विकास भी होता रहता है। व्यक्ति का संवेगात्मक व्यवहार शारीरिक वृद्धि, सामाजिक विकास एवं नैतिक विकास को भी प्रभावित करता है। बालकों के संवेगात्मक विकास पर पारिवारिक वातावरण बहुत प्रभाव डालता है। मनोज्ञात्मक विकास। व्यक्ति की इन क्रियात्मक शक्तियों, क्षमताओं या योग्यताओं का विकास ही मनोज्ञात्मक या क्रियात्मक विकास कहलाता है। ऐसी शारीरिक गतिविधियां या क्रियाएं जिनको संपन्न करने के लिए मांसपेशियों और तंत्रिकाओं की गतिविधियों के संयोजन की आवश्यकता होती है, जैसे चलना, बैठना, बोलना इत्यादि। क्रियात्मक विकास बालकों के शरीर विकास, शारीरिक विकास, आत्मविश्वास अर्जित करने, स्वस्थ रहने, स्वावलंबी होने तथा उचित मानसिक विकास में सहायक होता है। थैंक यू फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।